नमस्ते दोस्तों, ओल्ड इज़ गोल्ड में आपका मैं स्वागत करता हूँ। और आज स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर मैं आपको जमाल गोटा से परिचित कराऊँगा। जमाल गोटा बहुत काम की चीज़ है और लेकिन इसको सावधानी से काम में लिया जाए तो। और जिनका लिंग ढीला हो गया है, पेनिस ढीला हो गया है अथवा साइज़ में छोटा हो गया है, लटक गया है और सिकुड़ गया है, उसके लिए जमाल गोटा का तेल एक अमोघ तेल है, लेकिन वो अकेला काम नहीं करता, उसके साथ कुछ तेलों को मिक्स करना होता है। अब मैं इसका आपको थोड़ा परिचय देता हूँ जमाल गोटा का। <clears throat> भारत के अंदर जमाल गोटा पंजाब, असम, बंगाल, दक्षिणी भारत बाग बगीचों में उगाए जाते हैं। ये अपने आप भी उग जाते हैं। ये मूल रूप से चीन में पैदा होता है। जमाल गोटा के पेड़ सदाबहार के पेड़ों की तरह 45 मीटर से 6 मीटर तक ऊँचे होते हैं। इसके पत्ते दो से चार इंच लंबे व पतले नोकदार चिकने तीन से पाँच शिराओं वाले होते हैं, जो कि सूखने पर हल्के पीले पड़ जाते हैं। इसके फूल मंजरियों में छोटे छोटे और सफ़ेद रंग के होते हैं। जमाल गोटा के फल सफ़ेद रंग के लगभग एक इंच लंबाई के तीन भागों में बंटे होते हैं। बीज आधा इंच से अंडाकार, बादामी भूरे रंग के आसानी से आवरण हटाने वाले होते हैं। जमाल गोटा के फल में तीन बीज निकलते हैं। इसमें फूल गर्मी के महीने में आते हैं और फल है वो सर्दी के महीने में आते हैं। अब विभिन्न भाषाओं में इसको किस किस नाम से संबोधित किया जाता है? विभिन्न भाषाओं में वैसे इसका सुप्रसिद्ध हिंदी नाम जमाल गोटा, संस्कृत में जयपाल कहते हैं और अंग्रेज़ी में परगेटिव क्रोटन कहते हैं, मराठी में जमाल गोटा कहते हैं, गुजराती में नेपालो और बंगाल के अंदर जयपाल और लेटिन के अंदर क्रोटन टिग्लियम। होम्योपैथिक के अंदर क्रोटम टिग्लियम नाम की जो दवा बनी है वो जमाल गोटे से बनी है। तो जमाल गोटा जिस तरह खाने से खूब पतले दस्त आते हैं और ढेर के ढेर आते हैं जमाल गोटा का प्रयोग करने से, तो अगर उसी तरह के पतले दस्त होते हैं तो जमाल गोटे से बनी हुई होम्योपैथिक दवा क्रोटन टिग्लियम 200 पोटेंसी की एक खुराक लेते ही पतले दस्तों का बंद हो जाते हैं और पेट बिल्कुल सही हो जाता है, no side effect, no bad effect. Homeopathic के अंदर होम्योपैथिक में जो चीज़ से, जिस चीज़ से जो बिगाड़ होता है, उसी चीज़ को शक्तिकृत करके अगर होम्योपैथिक में कन्वर्ट कर दिया जाए तो वो उन्हीं बीमारियों का शमन करते हैं। जैसे कुचले से नक्स वोमिका बना है तो अगर अशुद्ध कुचला खा लेंगे या ज़्यादा मात्रा में कुचला खा लेंगे तो शरीर में ऐंठन, ताने और टिटनेस जैसे ये मारात्मक रोग पैदा हो जाते हैं। तो उसी कुचले से नक्स वोमिका जो होम्योपैथिक में बनी है तो इस तरह के जो बीमार होते हैं, जिनको ये लक्षण होते हैं, वो उनको दूर करती है। हाँ तो मैं आगे बढ़ता हूँ। जमाल गोटा का रंग ऊपर से लाल, भूरा, काला और भीतर से सफ़ेद होता है। इसका जो टेस्ट है, वो कड़वा और जलन पैदा करने वाला होता है। इसका जो स्वरूप है, जमाल गोटे के पत्ते <clears throat> गुलर के पत्तों के जैसे होते हैं और फूल बिल्कुल <clears throat> मोये के जैसे होते हैं और <clears throat> फल रेडी के जैसे होते हैं। जमाल गोटा दो किस्म के होता है, एक जंगली होता है, एक देसी होता है। जमाल गोटे के पेड़ होते हैं और उन्हीं के फल को अरंडी के समान होते हैं। वे जमाल गोटा कहलाते हैं। जो अरंडी के जो फल होते हैं, वैसे ही फल इसके होते हैं, वो जमाल गोटा कहलाते हैं और वो ही काम आते हैं। इससे जुलाब बनाया जाता है। इसका दूध भी थूअर के दूध के समान दस्त पैदा करता है। इसकी जो प्रकृति है जमाल गोटा की, वो गर्म है। और इसके जो साइड इफेक्ट्स हैं, जमाल गोटा दस्त पैदा करता है, उल्टी लाता है, पेट में जलन पैदा करता है। जमाल गोटा का अधिक सेवन करना आमाशय और आंतों के लिए नुकसानदायक है। यह पेट में जलन, दर्द और खून के दस्त पैदा करता है। इससे पेट में जख्म हो जाता है। इसका प्रयोग कम से कम करना चाहिए, ये मैं आपको पहले बता चुका। इसके दोषों को दूर करने वाला जमाल गोटा में दूध, मट्ठा और दही मिलावें। इससे जमाल गोटे से जो दोष पैदा हुए हैं वो समाप्त हो जाते हैं। इसकी तुलना <clears throat> इसके बराबर की और कौन सी मेडिसिन है? अरंडी का बीज होता है, क्योंकि अरंडी का बीज भी दस्तावर होता है। और इसकी मात्रा जो है जमाल गोटा की एक पीस, बीजों का चूर्ण एक ग्राम का चौथाई भाग, और इसका जो तेल होता है जमाल गोटे का तेल, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, हाँ, जमाल गोटे का तेल, ये देखिए आप, ये देखिए, पढ़ भी लीजिए आप।
देख लीजिए, जमाल गोटे का तेल का रंग ऐसा होता है। हाँ तो मैं आपको बता रहा था कि इसका तेल भी दस्त पैदा करने वाला होता है और इसकी तेल की जो खुराक होती है, जिनको बहुत ज़्यादा कब्जियत हो जाए और दस्त अगर आए नहीं तो फिर इसको आजमाना चाहिए और इसके तेल की मात्रा आधी बूंद से एक बूंद मक्खन या शहद के साथ लेना चाहिए। एक गोट, एक बूंद जमाल गोटे का आप अगर ले लेंगे तो आपको पाँच, दस दस लग जाएँगे, इसलिए इसको ध्यान रखें आप। इसके अलावा जो और इसमें गुण है, ये बहुत तेज दस्त लाता है, शरीर को साफ करता है, सर्दी व गर्मी से लगने वाले रोगों को ठीक करता है, वे ये स्किन की हर बीमारी को ठीक करता है। इसका तेल भी दस्त पैदा करता है, मगर इससे मालिश करने से मैथुन शक्ति बढ़ती है। जमाल गोटे की तेल की मालिश करने से मैथुन शक्ति बढ़ती है। ये बच्चों के डब्बा रोग, पसली चलना को दूर करता है, भूख बढ़ाता है। इसके साथ ही यह कफ और वात का नाश करने वाला है। जमाल गोटा को शुद्ध करना, इसको शुद्ध करने का तरीका है कि गाय के गोबर के पानी में या दूध में गर्म कर ले, तब उसमें चिकनाई खत्म हो जाए तो समझ लीजिए जमाल गोटा शुद्ध हो गया। आपको नहीं करना। विभिन्न रोगों में सहायक, ये किन किन रोगों में सहायक होता है? नंबर एक, इसका जो फायदा, गंजापन जिनको होता है तो नींबू के रस में जमाल गोटे को पीसकर सिर पे लगावें, सूखने पर कुछ देर के बाद धो लें, इसे प्रतिदिन लगाते रहें, ये गंजेपन का रोग नष्ट कर देता है। जमाल गोटा बड़ा काम का भी है। हाँ, दूसरा जो इसका फायदा है कि स्किन की बीमारी में जमाल गोटा को नारियल के तेल में पीसकर लेप लगाएं तो इससे चर्म रोग नष्ट होते हैं। सांप के काटने पर जमाल गोटा का चूर्ण 100 मिलीग्राम की मात्रा में एक काली मिर्च के साथ पीसकर पानी के साथ पिलाने से उल्टी होकर जहर निकल जाता है और फल को घिसकर डंक लगे स्थान पर लगाने से भी लाभ होता है। क्योंकि जिसको सांप वगैरह जहरीला जानवर काटता है तो डॉक्टर लोग भी आमाशय को साफ करते हैं, वो पंप के द्वारा साफ करते हैं। और आयुर्वेद है ये जमाल गोटा लेने से खूब उल्टियां और दस्त लग करके और जहर बाहर आ जाता है।
लेकिन आपको ये प्रयोग नहीं करना। देखिए, सिर के दर्द में जमाल गोटा को पीसकर माथे पर मलने से सिर का दर्द ठीक होता है। कुछ समय बाद पोंछ करके और गाय का घी लगा लें, नहीं तो जलन होगी। जैसे सिर में दर्द है, जमाल गोटे का तेल लगाया, थोड़ी देर बाद में गाय का घी लगा लें, नहीं तो जलन होगी। फोड़े फुंसियां जमाल गोटा एरंड के बीज बराबर की मात्रा में पीसकर पानी में मिलाकर लेप करने से फोड़े फुंसी और मुहासे में लाभ मिलता है। दमा रोग, जमाल गोटे को दिए की लो में जलाते हुए उसका धुआं नाक द्वारा लेने से श्वास रोग में आराम मिलता है। जमाल गोटा को गर्म कंडे पर टुकड़े टुकड़े करके डालें और उससे निकलने वाले धुएं को मुंह के अंदर खींच के नाक से बाहर निकालें। ये प्रयोग बार बार दोहराएं। जले हुए जमाल गोटे के टुकड़े को पान में रखकर चबाएं और खा लें, इससे भी और लाभ होता है दमे के रोगी को। लेकिन ये प्रयोग ना करें, करें तो किसी वैद्य की देखरेख में करें। मस्तिष्क ज्वर, सिर के बाल मुंडवाकर तीन चम्मच जैतून के तेल में एक चम्मच जमाल गोटा का तेल ये मिलाकर मालिश करने से बहुत लाभ होता है। जिनको ब्रेन हेमरेज या कोमा ये हो जाता है तो मक्खन या शहद के साथ जमाल गोटे के तेल की एक बूंद जीभ के नीचे देने से लाभ होता है। जरूरी होने पर दूसरे दिन भी ये प्रयोग दोहराया जा सकता है किसी अच्छे चिकित्सक की देख रेख के अंदर। और कब्ज के लिए तो जमाल गोटा एक लाभदायक चीज है। जितने लेग्जेटिव आते हैं बाजार में एलोपैथिक के, सबके अंदर जमाल गोटा डालते हैं, लेकिन वो अपने हिसाब से डालते हैं और आप रम धड़ल्ले से खूब पैसे खर्च करके और उनको खरीद के रोज पेट, कोई पेट सफा के नाम से बनाता है, कोई नित्यम चूर्ण के नाम से बनाता है, कोई क्या कोई क्या। दो चीजें आयुर्वेद में, एक तो जमाल गोटा और एक सनाई पत्ती, ये दोनों चीजें पेट को साफ करने वाली है। आप कोई सा भी लेग्जेटिव खरीद लीजिए, आपको ये दो मैंने कंटेंट्स बताए हैं, जमाल गोटा और सनाई, ये दोनों मिले बिना कोई लेग्जेटिव बन ही नहीं सकता। ये मैं चैलेंज के साथ कहता हूं, चाहे वो कंटेंट्स में ना लिखें ना लिखें ना लिखें, लेकिन नहीं लेग्जेटिव बनता। हाँ, वो एक अलग बात है कि आप एक डेढ़ तोला हरड़ की फक्की लगाओ तो दस्त एक हो जाएगा, इतनी मात्रा में आंवले की फक्की लगाओ तो एक दस्त हो जाएगा। ऐसी बहुत सी चीजें हैं।
इसबगोल इतना खाओगे तो दस्त साफ आएगा। तो इन चीजों का सहारा लीजिए और इन चीजों से जरा बाजार के लेग्जेटिव नित्यम फित्यम जितने ये आते हैं इनको प्रयोग में नहीं लें। इनसे तो हरड़ अच्छी है, इनसे आंवला अच्छा है, इनसे त्रिफला अच्छा है पेट की शुद्धि के लिए, लेकिन वो भी हमेशा नहीं लेने का, न त्रिफला हमेशा लेने का, न हरड़ हमेशा लेने की है और न ही आंवला हमेशा लेने का है। आपका महीने दो महीने में पेट ठीक हो जाए तो आप अपने पेट का सिस्टम खाने पीने की चीजों से ही सही करें तो बेहतर रहेगा। हाँ, मैं आगे बता रहा था जमाल गोटा नपुंसकता के अंदर, नपुंसकता में जमाल गोटे का तेल लिंग के ऊपर लगाने से लिंग का साइज बढ़ता है और बहुत लाभ होता है। लेकिन मैंने आपको पहले बता दिया ये अकेला काम नहीं करेगा, ये मैं आपको पहले बता देता हूँ। जलन होगी, इसके साथ में कहीं ठंडे और अच्छे तेल मिलते हैं तब जाकर के ये लाभ करता है। हाँ, अगले इसका अगला फायदा मासिक स्राव जो बहन बेटियों को होता है तो जमाल गोटा, कड़वी तुम्बी के बीज, पीपल, गुड़, मेनफल, सूरा बीज, यवसार, इन सभी औषधियों को बराबर मात्रा में लेकर पीस कर चूर्ण तैयार करें। फिर थुअर के दूध में बत्ती बनाकर योनि में रखें, यह मासिक धर्म को खोल देता है, लेकिन यह प्रयोग आपको नहीं करना। नासूर, पुराना घाव, जमाल गोटे को पीसकर नासूर पर लेप करने से ठीक होता है। आजकल नासूर और ये इस तरह की जो बीमारी होती है उसका सर्जन के पास जाके और चीरा लगवाने में ही लाभ है। अब ये उस जमाने में ये प्रयोग नहीं थे इसलिए ये लिखा है। दोस्तों, कुल मिला के जमाल गोटा, मैं इस जमाल गोटे के तेल को पेनिस के मसाज के तेल में भी डालता हूं और अपने घुटनों के मसाज के तेल के अंदर भी डालता हूं। जमाल गोटा एक बहुत बेहतरीन चीज है, लेकिन कोई कृपया इसको पेट में नहीं खाएं। कभी ऐसा मौका आ गया दस्त लगी नहीं रही है और डॉक्टर कहते हैं तुम्हारे आंतों में मल रुक गया है, तो जमाल गोटे से बना हुआ आयुर्वेद में इच्छा बेदी चूर्ण, इच्छा बेदी टेबलेट मिलती है या चूर्ण मिलता है, उसका प्रयोग कर ले, पांच सात दस्त आ जाएंगे। अगर उससे भी नहीं आते हैं तो आयुर्वेद में अश्वकंचुकी रस इस नाम से आपको मिलेगा। वो उसकी इतनी सी मात्रा यानी कि छोटी सी गोली खाने से 10 12 दस्त आते हैं। लेकिन इन दवाओं का प्रयोग आप जब करें कि तीन चार पांच दिन तक मल अगर नहीं आए और डॉक्टर कहे कि आपकी आंतों को खोल करके मल को निकालना पड़ेगा, तो आप यूँ मान के चलिए कि आप उस ऑपरेशन से बच जाएँगे, आपका पंद्रह बीस हजार रुपया खर्चा बच जाएगा, आपकी तकलीफ बच जाएगी। और अश्व कंचुकी रस की एक गोली, अब उसके ऊपर लिखा है एक से दो गोली, साइज क्या है मुझे मालूम नहीं। ये दो दवाइयां आयुर्वेद के अंदर दस्तावर है। एक तो इच्छा बेदी रस जो जमाल गोटे से बनता है और एक अश्व कंचुकी रस। इमरजेंसी के अंदर इनको काम मिले, अन्यथा आप छोटी मोटी चीज चूर्ण लेकर के और अपने पेट को साफ करने की कोशिश करें, क्योंकि इनसे पेट बिल्कुल साफ होता है और ज्यादा दस्त आती है तो थोड़ी कमजोरी हो जाती है। तो अगर इनका प्रयोग भी आपको करना है तो बहुत ध्यानपूर्वक अथवा अपने कोई मित्र दोस्त जो वैद्य हैं उनकी राय लेकर के आप प्रयोग करें। तो देखिए, जिस चीज के अंदर रोगों को ठीक करने की शक्ति होती है उन चीजों के साइड इफेक्ट होते हैं, और जिस चीज के, जिस वन औषधि के या कोई भी चीज के अगर साइड इफेक्ट नहीं तो उसके अच्छाई के कोई परिणाम आपको प्राप्त नहीं होंगे। तो कोई भी आप दवा लेने के पहले उसके गुणों को न पढ़ करके उसके साइड इफेक्ट्स को पढ़िए। जब आप देख लो कि इसमें जो साइड इफेक्ट्स लिखे हैं वो विशेष नहीं है, और अगर वो थोड़े बहुत होते हैं तो इन चीजों का सेवन करने से साइड इफेक्ट्स खत्म होते हैं। तो उस चीज को अपने मस्तिष्क में फिट करके और फिर उस दवा का प्रयोग करें। ये नहीं कि आप बाजार से ले आए और खोला ढक्कन और ले लिया, नहीं। आज सब पढ़े लिखे हैं, उसके नीचे साइड इफेक्ट्स देखिए, गूगल के अंदर सर्च कर लीजिए, कैसे भी करो आप बहुत सोच समझ के कोई दवाई लो, ऐसा नहीं हो कि प्रॉब्लम में आ जाएं। दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा और मैं आपके लिए और अच्छी अच्छी दवाओं की जानकारी दूंगा, ये मेरा आपसे वादा है। और आप मेरे से जब भी कोई जानकारी लेना चाहें तो मैं वैसे हर वीडियो के नीचे अपना समय लिखता हूं और मैं आपको बता भी देता हूं। मैं मॉर्निंग के अंदर छह बजे से आठ बजे तक फोन पे रहूंगा, आपको अवेलेबल मिलूंगा। और इसके अलावा अगर कोई विशेष जरूरी है तो आप व्हाट्सएप के अंदर मैसेज कर दीजिए, मैं उसका जवाब दूंगा। और तो मैं इससे ज्यादा और क्या कर सकता हूं। धन्यवाद। वीडियो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।